नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस YouTube चैनल Online Study में। तो आज हम लोग बात करते हैं 3 अप्रैल से संबंधित महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में, जो कि आपको होने वाले Exam में बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी हम नए वीडियो लाए तो इसकी जानकारी आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि सेना ने हाल ही में सिंधु नदी पर 40 दिन में 260 फुट लंबा लोहे से बना सस्पेंशन पुल बनाया है, उसका क्या नाम दिया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, मैत्री ब्रिज। तो मैत्री ब्रिज जो है लद्दाख की सुरक्षा के जिम्मा संभाल रही सेना की उत्तरी कमान की फायर एंड फ्यूरी कोर के जो है कॉम्बेंट इंजीनियर्स ने सिंधु नदी पर यह जो पुल है 40 दिन में 260 फीट लंबा लोहे से बना केबल सस्पेंशन पुल बनाया है और इस पुल का नाम जो है मैत्री ब्रिज दिया गया है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो हाल ही में किस रिपोर्ट में कहा गया है कि वायु प्रदूषण की वजह से 2017 में स्ट्रोक, मधुमेह, दिल का दौरा, फेफड़े के कैंसर, फेफड़े की पुरानी बीमारियों से करीब पूरी दुनिया में करीब 50 लाख लोगों की मौत हुई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number B, state of air the air 2019। तो स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर 2019 के मुताबिक लंबे समय तक घर से बाहर रहने या घर में वायु प्रदूषण की वजह से 2017 में स्ट्रोक, मधुमेह, दिल का दौरा, फेफड़ों के कैंसर या फिर फेफड़ों की पुरानी बीमारियों से करीब लगभग पूरे दुनिया में 50 लाख लोगों की मौत हो गई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर तीन। तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने म्यांमार के लिए स्वतंत्रता जांच प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा आपका option number C, Nicholas Koumjian. तो संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने म्यांमार के लिए स्वतंत्रता जांच के प्रमुख के रूप में अमेरिका के निकोलस कॉमजियान को नियुक्त किया है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार की ओर। तो सऊदी अरब की कौन सी कंपनी हाल ही में विश्व की एक साल से सबसे अधिक ज़्यादा कमाई करने वाला कंपनी बन गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number D, Saudi Aramco. तो यहाँ जो है सऊदी अरब की विशाल तेल कंपनी जो है सऊदी अरामको जारी द्वारा दुनिया में कहा गया है, जानकारी में कहा गया है कि पिछले साल इसे एक सौ ग्यारह दशमलव एक अरब डॉलर का मुनाफा हुआ और कहा जा रहा है यह भी कि यह किसी भी एक कंपनी का सबसे बड़ी कमाई है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। तो हाल ही में किस देश ने सीआरपीएफ कैंप पर हमले के साजिशकर्ता निसार अहमद को भारत को सौंप दिया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यूएई। तो संयुक्त अरब अमीरात यूएई ने पाकिस्तानी संगठन आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद के सदस्य निसार अहमद तांत्रे को भारत को सौंप दिया है और यह जो है एक आतंकी जम्मू कश्मीर के लेपथोरा स्थित सीआरपीएफ कैंप पर दिसंबर 2017 में हमले का जो है मुख्य साजिश करता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छः।
तो किस देश ने कृषि विभाग ने घोषणा यह किया है कि बिल्लियों पर जाने वाली प्रयोग अब नहीं किए जाएंगे, जिसके कारण बीते सैंतीस वर्षों में हजारों बिल्लियां मारी जा चुकी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, अमेरिका। तो अमेरिकी कृषि विभाग ने घोषणा किया है कि बिल्लियों पर प्रयोग जो है किया जाता था अब नहीं किए जाएंगे, जी क्योंकि इसमें सैंतीस वर्षों में हजारों बिल्लियां इसके प्रयोग के कारण मारी जा चुकी है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। तो संयुक्त राष्ट्र और यूरोपीय संघ के मुताबिक युद्ध, जलवायु आपदा जैसी कारणों में पैदा हुए खाद्य संगठन के चलते पिछले वर्ष दुनिया के कितने देशों ने करीब 11.13 करोड़ लोगों को घोर भूखमरी का सामना करना पड़ा? तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तिरपन। तो विश्व राष्ट्र और यूरोपीय संघ के मुताबिक युद्ध, जलवायु आपदाओं और आर्थिक अशांति जैसे कारणों से पैदा हुए खाद्य संकट के चलते पिछले वर्ष दुनिया के तिरपन देशों ने करीब 11.13 करोड़ लोगों को घोर भुखमरी का सामना करना पड़ा। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। तो गृह मंत्रालय ने साल 2018 का दिल्ली का सबसे अच्छा पुलिस स्टेशन किसे घोषित किया है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा कश्मीरी गेट पुलिस स्टेशन। तो गृह मंत्रालय ने जो है कश्मीरी गेट पुलिस स्टेशन को साल 2018 का दिल्ली का सबसे अच्छा पुलिस स्टेशन घोषित किया है और थाना परिसर का रख रखाव व सफाई, जघन्य अपराधियों पर काम और जांच रिपोर्ट की गुणवत्ता का निपटारा इनके लिए मापदंड थे। और क्वेश्चन नंबर नौ है, किस देश ने राष्ट्रपति अब्दुल अजीज बोतेफ्लिका ने 20 वर्षों के शासन के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अल्जीरिया। तो अल्जीरिया की सरकारी मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार जो है राष्ट्रपति अब्दुल अजीज बोतेफ्लिका ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनके खिलाफ कई सप्ताह से देश भर में व्यापक प्रदर्शन हो रहे थे और बीते सालों से सत्ता पर जो है काबिज बुतेफलिका पहले ही कर चुके थे और इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे और 28 अप्रैल को अपना कार्यकाल समाप्त होने पर पद छोड़ देंगे। इसके बाद आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस है, चुनाव आयोग ने तमिलनाडु में राफेल डील पर किस भाषा में लिखी गई किताब नट्टई उलुकमु राफेल के लॉन्च पर रोक लगा दी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तमिल। तो यह चुनाव आयोग ने है इसका, चुनाव आयोग ने तमिलनाडु में राफेल डील पर तमिल भाषा में लिखी गई किताब नट्टई उक्कुलम राफेल के लॉन्च पर रोक लगा दिया है, क्योंकि आयोग ने भारतीय पुस्तकालय प्रकाशन से इस किताब को सैकड़ों प्रतियां भी जब्त कर ली है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।